हेलो एवरीवन, मैं हूं देव और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल DEVMTR में। तो दोस्तों ये है Hero की super splendor 125 BS6 2020 model. आज मैं इसका रिव्यू करने वाला हूं। इसमें आपको क्या क्या New Features मिलते हैं, क्या क्या नए बदलाव हुए हैं BS6 आने पर, और BS6 आने के बाद इसमें जो है Mileage कितना देती है, ऑन रोड प्राइस कितना है। तो सबसे पहले आप इसका 360 व्यू ले सकते हो। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। इसका जो फ्रंट है वो पूरा का पूरा चेंज हो चुका है। यहाँ पे आपको जो है ब्लैक कलर की विंड स्क्रीन मिल जाती है, Hero का 3D में लोगो मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है क्रोम फिनिश मिल जाती है। यहाँ पे आपको जो है नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है पैंतीस वाट के बल्ब के साथ। गोल्डन एंड सिल्वर फिनिश में आपको जो है दो ग्राफिक्स मिल जाते हैं इसके वाइजर पर, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं शार्प टाइप के, जिसमें आपको जो है रेड कलर के बल्ब मिलते हैं। प्लास्टिक की फॉर्म में आपको जो है इसका मड गार्डन मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है IBS का लोगो मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। यहाँ पे आपको जो है रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। 18 इंचेस के आपको जो है एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। इसमें आपको जो है ड्रम और डिस्क दोनों वेरिएंट मिल जाते हैं इस गाड़ी में अगर आप परचेज करते हो तो। इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसमें आपकी जो है दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं, फ्रंट और रियर की एक साथ। अगर जगह अगर आप दबाते हो तो इसमें आपको 80 118 का टायर साइज़ मिल जाता है। ट्यूबलेस टायर मिलते हैं TVS company के, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। चलते हैं इसके दूसरी तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके फ्यूल टैंक पे आपको जो है Super splendor का स्टिकर मिल जाता है। गोल्डन एंड सिल्वर फिनिश में आपको जो है बड़े बड़े ग्राफिक्स मिल जाते हैं। I three S का लोगो मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है Hero का लोगो भी मिल जाता है स्टिकर की फॉर्म में। इसकी जो सीट की जो क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है। इसकी जो कुशनिंग है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। यहाँ पे भी आपको जो है ग्राफिक्स मिल जाते हैं। एक ग्रैब रेल मिल जाती है मेटल की फॉर्म में, सिल्वर फिनिश में। इसका जो ओवरऑल लुक है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा प्यारा है। आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। नॉर्मल आपको जो है टेल लैम्प इसमें आपको मिलने वाली है। इसमें आपको जो है नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिलने वाले हैं विद रिफ्लेक्टर के साथ। नीचे की साइड में रिफ्लेक्टर भी दे रखा है और इस साइड में भी आपको जो है Hero और I three S का लोगो मिल जाता है। दोनों साइड में आपको जो है इसमें आपको जो I three S का सिस्टम दे रखा है, आप देख सकते हो। ओवरऑल इसका जो लुक है आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। अब बात करूँ इसके मीटर कंसोल की, तो सबसे पहले मैं इसकी चाबी को ऑन कर देता हूँ। यहाँ पे आपको जो है I three S की इंडिकेशन लाइट, यहाँ पे आपको गियर न्यूट्रल लाइट, यहाँ पे आपको माल फंक्शन लाइट, यहाँ पे आपको जो है साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट, यहाँ पे आपको जो है left and right hand indication light मिल जाती है। इसके साथ यहाँ पे आपको जो है 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी मिल जाती है। इकोनॉमी जोन मिल जाता है हाईएस्ट Mileage पाने के लिए। फ्यूल के लिए आपको जो है सेपरेट एनालॉग टाइप का मीटर दे रखा है। चलते हैं इसके ग्रिप की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पासिंग का स्विच दे रखा है। यहाँ पे आपको जो है लो बीम हाई बीम का स्विच दे रखा है। यहाँ पे आपको जो है इंडिकेटर, यहाँ पे आपको जो है हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको I three S का ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है इलेक्ट्रिक स्टार्ट करने के लिए स्विच मिल जाता है बाकायदा सेपरेट। यहाँ पे आपको जो है दो ओ आर बी एम्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
बात करूँ इसके इंजन और पावर की तो इसमें आपको 124.7 सीसी का air cooled four stroke single cylinder का इंजन मिलता है। इसकी जो मैक्सिमम पावर है वो है 10.8 PS at 7000 RPM पे। इसका जो मैक्सिमम टॉर्क है वो है 10.6 न्यूटन मीटर एट 6000 आरपीएम पे। Mileage की बात करूँ तो 55 से पैंसठ का इसमें आपको आसानी से Mileage मिल जाएगा, क्योंकि इसमें जो है आपको programmed FI fuel injection system दिया गया है। इसमें आपको किक स्टार्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है ऑयल फिल्टर का ऑप्शन मिलता है जो कि चेंज हो चुका था, पहले नहीं आता था। यहाँ पे आपको जो है हेड पे सेंसर दिया गया है, यहाँ पे आपको जो स्पार्क प्लग दिया गया है। इसके एग्जॉस्ट पे आपको जो है कैटलिटिक कन्वर्टर दिया गया है, ब्लैक फिनिश में आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको जो है क्रोम की पट्टी दी गई है, क्रोम की प्लेट दी गई है इसके एग्जॉस्ट पे जो कि ब्लैक फिनिश में आता है। और इसके दूसरे साइड में भी यहाँ पे आप देख सकते हो इसके एग्जॉस्ट पे जो है ऑक्सीजन सेंसर दिया गया है। एक हॉर्न भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाए। इंजन के दूसरी साइड में तो इसका जो हेड है वो पूरा का पूरा चेंज हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको जो है फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। इसमें आपको पांच गियर मिल जाते हैं। पिकअप और Mileage के हिसाब से बहुत अच्छे रहते हैं। इसके साथ ही इसके साइड स्टैंड पे आपको जो है एक सेंसर दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि लगा हुआ है। इसके हेड पे भी आपको जो है एक ऑक्सीजन सेंसर दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कोने पे लगा हुआ है, इसके हेड पे दिया गया है। यहाँ पे आपको एक हॉर्न भी मिल जाता है। फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम दिया गया है, इसमें आपको पहले से 10 परसेंट ज़्यादा Mileage और 10 परसेंट ज़्यादा एक्सीलरेशन मिल जाएगा। 55 से पैंसठ का Mileage इसमें आपको आसानी से मिल जाएगा। तो BS6 आने के बाद इसमें से कार्बोरेटर को और जो है चौक को हटा दिया गया है पूरी तरह से। अब चलते हैं इसके पीछे की साइड में, तो यहाँ पे आपको जो एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं और five step adjustable rear shocker मिल जाते हैं विद क्रोम फिनिश के साथ। इसको आप एडजस्ट कर सकते हो अपने वेट के हिसाब से। यहाँ पे आपको जो है साइड गार्ड दिया गया है। पीछे की सीट को ओपन करने के लिए सेपरेट की लॉक मिल जाता है और नीचे की साइड में आपको जो है चैन सेट का कवर मिल जाता है जो कि प्लास्टिक में दिया गया है। और चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ पे आप भी आप देख सकते हो इस यहाँ भी आपको जो है क्रोम फिनिश में एडजस्टेबल रियर सॉकर मिल जाते हैं। अपने वेट के हिसाब से आप इनको एडजस्ट कर सकते हो। अस्सी सौ अठारह के यहाँ पे आपको टायर मिल जाते हैं और ब्लैक फिनिश में आपको जो है एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिलते हैं टीवीएस कंपनी के। इसमें आपको जो है ड्रम ब्रेक और डिस्क का ऑप्शन होता है। डिस्क आपको फ्रंट में मिलती है, ड्रम आपको दोनों वेरिएंट में रियर में ही मिलेगी। ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर तो 180 एम एम इसमें आपको जो है ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। ऊंचे नीचे रास्तों में चलाने के लिए ये बाइक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी दोस्तों। तो बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी को लेकर तो 12 लीटर की इसमें आपको जो है फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। ओवरऑल इसका जो लुक है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, आप देख सकते हो। पहली जो Super splendor आती थी वो साइज़ में जो है छोटी थी, लेकिन इसका जो लुक है और ओवरऑल इसके जो ग्राफिक्स हैं वो पूरे के पूरे चेंज हो चुके हैं। और लुक में भी आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी है पैशन प्रो के मुकाबले। बहुत अच्छी गाड़ी है, आप इसको परचेज कर सकते हो BS6 emission के साथ। Mileage भी अच्छा खासा इसमें आपको जो है मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ तो एक एवरेज इसका जो प्राइस है Super splendor 125 का हम बात करें इसके वेरिएंट को लेकर तो ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट में ये आपको मिलती है। अब बात करें इसके on road price Mathura UP को लेकर तो अगर आप इसको ड्रम वेरिएंट में परचेज करते हो तो eighty one thousand sixty two rupees इसका on road price Mathura UP का है ड्रम वेरिएंट में। अगर आप इसको डिस्क वेरिएंट BS6 में लेते हो तो eighty four thousand nine hundred eighty rupees इसका on road price Mathura UP का है। तो दोस्तों अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में अपने स्टेट के हिसाब से या अपने डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से आप मेरे को ऑन रोड प्राइस पूछ सकते हो, आप मैं आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दूंगा। और अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो भी आप मेरे को पूछ सकते हो। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए आपके पास। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Hero की नई बाइक के साथ।